नमस्कार किसान भाइयों, D Garden में आप सभी किसान भाइयों का एक बार फिर से स्वागत है और आप बने हुए हैं डीवी धामा के साथ। काफ़ी किसान भाइयों ने कमेंट किए हैं कि आप हमें शरदकालीन गन्ना बुआई के बारे में थोड़ी जानकारी दें। उसी के चलते आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि सभी किसान भाइयों को थोड़ी इसके बारे में जानकारी मिल सके और वे अपनी उपज अच्छे से ले सकें। तो किसान भाइयों, सबसे पहले तो बात कर लेते हैं कि अगर हम शरदकालीन गन्ने की बुआई करते हैं, इसके साथ हम गन्ने के साथ और अन्य फसलें भी ले सकते हैं। उनमें से मैं थोड़ी आपको बता देता हूँ। इसमें आप आलू की फसल ले सकते हैं, सरसों की फसल ले सकते हैं गन्ने के साथ, और मटर की फसल भी आप इसमें किसान भाइयों ले सकते हैं, धनिया भी लगा सकते हैं, चना, गेहूँ, ये कई फसलें हम इसके साथ में उगा सकते हैं। इन फसलों के पीछे उगाने का जो कारण है किसान भाइयों, वो ये है कि हमें एक ही समय पर दो फसलें मिल जाती हैं। लेकिन एक जो सबसे बड़ा फ़ायदा हमें इन फसलों को उगाने से होता है गन्ने के साथ में, वो ये होता है आने वाली सर्दियों में जब अधिक कड़ाके की ठंड पड़ती है तो पाला, जिसे हम कहते हैं देसी भाषा में किसान भाई अक्सर करके पाला कहते हैं, ज़्यादा ठंड पड़ने पर, तो उसकी एक परत सी जम जाती है, जिसके चलते हमारे जो गन्ने के पौधे हैं ये सूखने लगते हैं, उस पाले से ये ख़राब हो जाते हैं। तो अगर हम इनके साथ में अन्य कोई फसल ले रहे हैं तो वो पाले की स्थिति हमारे गन्ने के पौधों पर नहीं आती है, उससे इन, इसका बचाव हो जाता है। ये सबसे बड़ा फ़ायदा हमें अन्य फसलें इसके साथ लेने से मिल जाता है। और यहाँ पर किसान भाई, अगर कुछ किसान भाई ट्रेंच विधि से इसकी बुआई करते हैं तो उससे और ज़्यादा लाभ मिल जाता है, क्योंकि जो बीच में खाली जगह में हमें मिलती है ट्रेंच की, उसमें हमारी फसल बहुत आसानी से उग जाती है और हमारे गन्ने के जो पौधे हैं उन्हें भी कोई दिक्कत परेशानी नहीं होती है। अब बात कर लेते हैं किसान भाइयों गन्ने की किस्मों की कि आप कौन सी किस्म का चुनाव करें। तो मैं इसके लिए देखिए काफ़ी किस्में हैं, कोजा 238, कोजा दो सौ उनतालीस, कोजा 118 और कोजा चौरासी छत्तीस, कोजा अठासी दो सौ तीस, कोजा पिचानवे दो सौ पचपन, कोजा छियानवे दो सौ अट्ठावन और छियानवे दो सौ अड़सठ और कोजा पिचानवे चार सौ छत्तीस। तो काफ़ी सारी किस्में हैं इसमें किसान भाइयों, लेकिन आपको लेनी है वही किस्म जो आपके क्षेत्र के हिसाब से अच्छी पैदावार दे रही हो, आपके वहाँ पे अच्छे से उग रही हो, तो आप उसी उन्हीं किस्मों का चुनाव करें। तो किसान भाइयों, आप बात कर लेते हैं बिजाई की। जैसे ही आप बिजाई के लिए अपने गन्ने के टुकड़ों को काटते हैं, अगर उनमें कोई ज़्यादा बारीक गन्ना है उसको आप अलग निकाल देंगे, और उसी के साथ साथ अगर किसी गन्ने के टुकड़े में अंदर लाल रंग आपको दिखाई देता है काटते वक्त, तो उसको गन्ने को भी आप एक तरफ निकाल देंगे, उसकी बिजाई बिल्कुल भी ना करें। तो किसान भाइयों, इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है बीज के टुकड़े काटते समय, क्योंकि किसान भाइयों अगर हमारे गन्ने के टुकड़े काफ़ी अच्छे स्वस्थ होंगे तो उनसे कल्ले भी काफ़ी अच्छे स्वस्थ निकलेंगे, जिससे आने वाले समय में हमारी जो गन्ना है वो उसकी मोटाई और ऊंचाई दोनों इसी के ऊपर आधारित होती है। अब बात करते हैं किसान भाइयों उर्वरकों की कि आपको उर्वरक में क्या देना है। देखिए, ये सब जुताई जब आप अपने खेत की करते हैं उसी समय पर यह काम करना है। तो आप सबसे पहले तो मैं बता देता हूं, अगर आपके खेत में कोई कीट पतंगों का आपको असर दिख रहा है कि ज़मीन में आपकी कुछ सुंडी वगैरह है, तो इसके लिए आप फोरेट टेंजी 10 किलोग्राम लेकर के एक एकड़ के लिए इसको दे सकते हैं और जुताई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं किसान भाई गोबर खाद की। तो गोबर खाद आप एक एकड़ के लिए आठ से दस टन दे सकते हैं और डालने के बाद अच्छे से फैलाकर अपने खेत की जुताई कर दें। और अगर आपके पास किसान भाइयों इतनी मात्रा नहीं है तो आप थोड़ा कम भी दे सकते हैं। अब बात कर लेते हैं सिंगल सुपर फास्फेट की। तो ये एक एकड़ के लिए आप 200 किलोग्राम दे सकते हैं और पोटाश डाल सकते हैं उसमें 25 किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से। और इसमें आप जिंक भी दे सकते हैं पाँच किलो प्रति एकड़ के हिसाब से। अब बात कर लेते हैं किसान भाई ये यूरिया खाद की। अगर आप सिंगल सुपर फास्फेट दे रहे हैं तो इसके साथ आपको यूरिया की मात्रा सत्तर पिछहत्तर किलो प्रति एकड़ के हिसाब से दे देनी है। और इनको डालने के बाद किसान भाइयों आप अपनी ज़मीन में आखिरी जुताई कर दें और जुताई करने के बाद आप अपने गन्ने की बुआई कर सकते हैं। अब थोड़ी बात कर लेते हैं उन किसान भाइयों के लिए जो अपनी ज़मीन में डीएपी डालना ज़्यादा पसंद करते हैं, तो उनके लिए मैं मात्रा बता देता हूं। सबसे पहले बात करते हैं जिंक की। तो अगर आप अपनी फसल को जिंक देना चाहते हैं तो किसान भाइयों आखिरी जुताई पर आप पाँच किलोग्राम जिंक अपनी जुताई में एक एकड़ के लिए दे सकते हैं। अब बात कर लेते हैं किसान भाइयों अन्य उर्वरकों की। तो इसके लिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, यो मैं मात्रा बता रहा हूँ, एक एकड़ के लिए बता रहा हूँ। पचास साठ किलोग्राम आप ले लेंगे डीएपी और यूरिया खाद की मात्रा अगर आप इसमें देना चाहते हैं तो थोड़ी बहुत मिला सकते हैं। और इसके साथ किसान भाइयों आप सल्फर अगर देना चाहते हैं तो सल्फर की मात्रा भी आप पाँच किलोग्राम एक एकड़ के लिए ले लें। और इसके अलावा आप पोटास अगर डालना चाहते हैं तो पोटास भी आप बीस पच्चीस किलोग्राम एक एकड़ के लिए दे सकते हैं। लेकिन ये उर्वरक किसान भाई आपको तभी देने हैं जब आप अपने गन्ने की बिजाई कर लें, उन गन्नों के टुकड़ों के ऊपर इसको डाल करके आप पाटा लगा सकते हैं। तो इस तरीके से किसान भाइयों आप अपने गन्ने की बुआई कर सकते हैं। और गोबर खाद की मात्रा तो किसान भाइयों मैंने पहले बता दी, दोनों में बराबर रहेगी। लेकिन किसान भाइयों यहाँ पर मैं आपको एक छोटी सी बात बता देना चाहता हूँ, जितने भी हम उर्वरकों का प्रयोग करते हैं अधिकतर हम अपनी मिट्टी की जाँच के आधार पर ही इनकी मात्रा कम या ज़्यादा करते हैं। लेकिन बहुत ही कम किसान भाई मिट्टी की जाँच करवा पाते हैं, वे इसी तरीके से अपने गन्ने की खेती करते रहते हैं। तो किसान भाइयों इस तरीके से आप इन उर्वरकों को डालकर अपनी फसल से अच्छी पैदावार ले सकते हैं और शरदकालीन गन्ने की बुआई कर सकते हैं। तो किसान भाइयों ये थी आज की जानकारी। उम्मीद करता हूँ आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें यहाँ और दबाएं बेल आइकन को ताकि आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच सके। एक नई जानकारी के साथ किसान भाइयों अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।